हेलो फ्रेंड, मैं प्रकाश बर्नवाल आपका स्वागत करता हूं आपके online shikshan स्टडी प्लेटफॉर्म पर। ठीक है दोस्त, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं, कर दिए हैं स्टार्ट हम लोग क्षेत्रमिति। जैसा कि आपको पता है, यह क्षेत्रमिति जो आपका एक चैप्टर है UPSI, Bihar SI और आपका NTPC के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट, ग्रुप D के लिए यहाँ से 2-3 क्वेश्चन, और इसके बाद जितने भी DRDO वगैरह के एग्जाम्स हैं, जहाँ भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं मैथ से एडवांस वाले, वहाँ पे 1-2 क्वेश्चन फिक्स हैं। SSC तो भर भर के पूछती है। ठीक है, तो आप लोग बने रहिए स्टार्टिंग से। 3 क्लासें उसकी हो चुकी हैं, तो चौथा क्लास आज हम लोग स्टार्ट करेंगे, जिसमें कि दीर्घवृत्त खंड वगैरह के बारे में हम लोग बात कर लिए हैं। आज हम लोग थोड़ा सा दीर्घवृत्त खंड का ओवरव्यू लेंगे, फिर उसके बाद वलय, उसके बाद चक्करों की संख्या से पढ़ते हुए कुछ सर्कल से रिलेटेड कुछ आपको न्यूमेरिकल टाइप बताएंगे। उसके बाद डायरेक्ट हम लोग क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलेंगे। ठीक है, आगे आने वाले 2 सेशन जो होंगे वो केवल क्वेश्चन पे ही होंगे, तो आप लोग ध्यान से बने रहिएगा। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सब्सक्राइब कर दीजिए। और अपने जो स्टूडेंट जो अपने आपके परिचय के हों, जो आपके भाई हों, जो आपके फ्रेंड हों, जो पढ़ना चाहते हैं, उनको आप लोग क्या करिए, शेयर करिए, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। ठीक है, जिससे कि हमें भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिल चुके, हम लोग भी थोड़ा सा अच्छे से पढ़ाएंगे। मोटिवेशन में क्या होता है दोस्त कि लगता है कि हाँ बच्चे पढ़ रहे हैं तो मन करता है और ज़्यादा पढ़ाने का, अच्छे से पढ़ाने का। वैसे हमारा तो यही काम ही है, हम तो अच्छे से पढ़ाएंगे, आप लोग बस पढ़ते रहिए, जितने लोग हैं उतने लोग पढ़ते रहें अच्छे से, बस बाकी बातें बाद में। चलिए, तो हम लोग वृत्तखंड के बारे में जाने थे। वृत्तखंड के ओवरव्यू ले लेते हैं। वृत्तखंड जैसे एक वृत्त हो गया, इस तरह का वृत्त हम लोग बनाए थे, और इसमें छोटी सी ऐसे हम लोग यहाँ से एक पेटिस जो आती है ना बर्फी टाइप में, एक हम लोग कट कर लिए, और यहाँ से एक हम लोग ट्रायंगल के फॉर्म में इसको बना लिया और इसका एरिया निकालना था। ये छोटा वृत्तखंड है या बड़ा वृत्तखंड है? ये छोटा वृत्तखंड का एरिया हम लोग निकाले थे। अगर ये थीटा डिग्री पर है तो छोटा का कैसे निकाले थे हम लोग, इस पूरे का जो आपका आर्क वाला यह छोटा सा है आर्क वाला, यह वाला छोटे वाले वृत्तखंड का आर्क, इसमें से इस ट्रायंगल वाले भाग को, इस ट्रायंगल वाले भाग को हम लोग माइनस कर दिए थे, यही तो किए थे। अगर ये रेडियस are है, क्योंकि यहाँ पे सेंटर है, सेंटर ओ है, तो आर ही होगा रेडियस दोनों तरफ का, तो हम लोग निकाले थे ना ऐसे। देखिए आप लोग यहाँ पे, जो लोग नहीं देखे वो पिछला वीडियो जाकर देखें। यहाँ पे थीटा एंगल था और यह वाला सिस्टम, ये आर था, ये आर था, इसमें से हम लोग माइनस कर दिए थे किसको, इस वाले ट्रायंगल को, सिर्फ ट्रायंगल को माइनस कर दिए थे हम लोग। यह आर है, आर है, यहाँ पे ओ था, यह केंद्र ओ है ना, और इस वाले पूरे सिस्टम को हम लोग किसमें से माइनस कर दिए थे, इस पूरे में से, तो हमको यह वाला निकल जाएगा, है ना। अब इसका हम लोग कैसे निकाले थे आपको पता है, Pi r square into theta upon में 360। Are square इस वजह से क्योंकि आर आर है, आर है ना इसका रेडियस, इस वजह से आर स्क्वायर, इसको ध्यान दीजिएगा। और इसमें भी हम लोग बताए थे 1/2 हम लोग पढ़े थे कि 1/2 जब साइड यहाँ पे थीटा हो और हमको हाइट वगैरह न दिया हो तो हाइट वाला हम लोग निकाले थे, देखिए आप लोग पिछला वीडियो, उसमें हाइट हम लोग अच्छे से निकाल के डील किए थे। यहाँ पे आर है तो थीटा के जस्ट सटे हुए दोनों भुजाओं का गुणनफल तो आर स्क्वायर और यह साइन थीटा, ठीक है। अगर इसको माइनस कर देते हैं इसने में से तो इतना आ जाएगा एरिया आपका। यह हम लोग पढ़े थे कल, ठीक है, नेक्स्ट वाले में हम लोग पढ़े थे। अब हम लोग क्वेश्चन करेंगे इस पर, आप लोग घबराइएगा मत। वलय के बारे में जान लेते हैं, रिंग। आप लोग को स्टार्टिंग में बताया गया था कि अगर हम लोग पहले वलय के बारे में पढ़ लेते हैं। यहाँ देखिए यह आपका एक रिंग है, ठीक है। अगर आप लोग को इसका एरिया दे देता है निकालने के लिए, इस वाले का मोटाई, जो मोटाई है रिंग का, और ये छोटा वाला रेडियस दे दे आपको आर, छोटा वाला जो रेडियस दे दे R1 दे दे, ध्यान से देखेंगे R1, और बड़ा वाला जो रेडियस है R2 हो। तो आप लोग को पूछे जो ये मोटाई है वलय का, रिंग का, उसका आप लोग क्या बताएंगे, एरिया बताएंगे। तो बस सिंपल सा है, बड़े वाले में से छोटे वाले का एरिया माइनस कर देंगे। बड़े वाले का एरिया क्या आ जाएगा, पाई R2 का स्क्वायर माइनस पाई R1 का स्क्वायर। अब इसको अगर माइनस कर देंगे तो हमें ये वाला एरिया मिल जाएगा। देखिए ये पूरा बड़ा वाला और छोटे वाले को माइनस कर देंगे तो ये वाला एरिया हमको फाइंड हो जाएगा। यह चीज़ आप लोग याद रखेंगे। अगर कभी थिकनेस पूछ लेता है, थिकनेस मतलब R2, ये वाला R2 minus R1, R2 minus R1 करेंगे तो ये थिकनेस है। अगर थिकनेस बोल दिया जाए निकालने के लिए तो आप लोग क्या करेंगे, थिकनेस का मतलब R2 minus R1 ये बोल दिया जाए निकालने के लिए, और आपको क्वेश्चन में दे दिया जाए R1 plus R2 की वैल्यू दे दिया जाए और एरिया का वैल्यू दे दिया जाए, किसके एरिया का, इस वाले क्षेत्र का एरिया का वैल्यू दे दिया जाए और R1 plus R2 की वैल्यू दे दिया जाए, बोल दिया जाए आपका कि इसका थिकनेस बताइए, थिकनेस बताइए, मोटाई बताइए इसका। तो आप लोग क्या करेंगे, आप लोग को पता है वो फार्मूला, पाई कॉमन ले लेंगे, इसमें से पाई कॉमन लेंगे तो क्या होगा, R2 का स्क्वायर माइनस R1 का स्क्वायर। ठीक है, समझते चलेंगे, आराम आराम से चलेंगे, समझते चलेंगे, हम भी समझाते चलेंगे आप लोग को। ठीक है, ये वाला हम लोग एरिया निकाले थे अभी, इसमें से पाई कॉमन हो रहा है, देखिए पाई पाई कॉमन है तो R2 minus R2 का स्क्वायर माइनस R1 का स्क्वायर ही तो बचेगा। इस तरह हम लोग यहाँ से क्या कर लेंगे, इसको बड़े कोष्टक में R2 का स्क्वायर माइनस R1 का स्क्वायर हो गया। अब हमें पता है a square minus b square का फार्मूला होता है a minus b into a plus b, तो यहाँ पे लिख देंगे pi into R2 plus R1 into R1 minus sorry R2 minus R1।
जो बड़ा होगा उसमें से उस छोटे वाले को माइनस कर देंगे, इसमें इतना बस ध्यान रखना है। अब देखिए R2 plus R1 का वैल्यू अगर दिया रहता है और एरिया का, यही तो पूरा एरिया है, यही तो एरिया है। अगर यहाँ पे एरिया का वैल्यू दिया रहता है और R1 plus R2 की वैल्यू दिया रहता है और थिकनेस पूछ देता है तो निकल जाएगा, निकल जाएगा ना, पाई का वैल्यू रख देंगे 22/7। तो यहाँ से आप R1 R2 minus R1 मतलब थिकनेस निकाल सकते हैं। ठीक है, इस मामले को आप लोग नोट करेंगे अपने कॉपी पे। चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। थोड़ा जितना बेसिक से पढ़ेंगे ना उतना मजा आने वाला है आप लोग को। आप लोग का कहीं से भी क्वेश्चन नहीं छूटने देंगे हम क्षेत्रमिति से। पहले सर्कल पूरी तरीके से खत्म होगा, फिर उसके बाद आपका polygon देख ही लिए खत्म हो गया। उसके बाद सर्कल के बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे आपका त्रिभुज, ट्रायंगल वगैरह स्टार्ट किया जाएगा। ठीक है, जैसा होगा आगे बता दिया जाएगा। अब नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन मतलब चक्करों की संख्या, नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन चक्करों की संख्या, चक्करों की संख्या ध्यान से देखेंगे। चक्करों की संख्या में अगर आपको दे दिया जाए कि एक पहिया है, एन बार घूम रहा है, एन बार घूम रहा है, पहले एक आप लोग सिंपल सा फार्मूला आप लोग जानते होंगे, स्पीड इक्वल टू डिस्टेंस यानी दूरी बटे टाइम। यह फार्मूला सभी लोग जानते होंगे, हैं, यह फार्मूला सभी लोग जानते होंगे, डिस्टेंस बटे टाइम, डी बटे टी, स्पीड इक्वल टू, इसी को डायरेक्ट लिख सकते हैं डी बटे टी। अब जो ये डी है दोस्त, अगर बोल दिया जाए कोई सर्कल है, कोई पहिया है साइकिल का, आप जिससे चलते हैं, गाड़ी से चलते हैं, कार से चलते हैं, जिससे भी चलते हैं, उसमें पहिया तो लगा होता है। उस पहिए का पूरा कितना कितना चक्कर, जैसे आप 1 किलोमीटर गए तो कितना चक्कर घुमा, 2 चक्कर, 3 चक्कर, 10 चक्कर, 100 चक्कर, 40 चक्कर, इस तरह चक्करों की संख्या इंटू इसका परिमिति, मतलब कि इसका हम लोग सरकमफ्रेंस से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो टोटल डिस्टेंस आ जाता है। इसी तरह हम लोग मान लिए कि जो डिस्टेंस है एन चक्कर, एन चक्करों की संख्या इंटू इसका आपका परिमाप यानी कि सरकमफ्रेंस, तो स्पीड इक्वल टू आप बता देंगे, स्पीड इक्वल टू क्या हो जाएगा, n into 2 pi are बटे टी। जितने समय में गया होगा, मान लीजिए आप कार चलाए 10 सेकंड में, 20 सेकंड, 10 घंटे में, 2 घंटे बाद आप 10 किलोमीटर पहुंच गए, तो जो 10 किलोमीटर है वही हो जाएगा n into 2 pi are के बराबर, n into 2 pi are के बराबर। यहाँ पे हम n निकाल लेंगे क्योंकि 10 किलोमीटर दूरी है, जो 10 किलोमीटर दूरी है यही तो हमारा दूरी है, n into 2 pi are. यहाँ से हम लोग n निकाल सकते हैं। अगर बोल देता है कि आप 10 चक्कर अभी 10 बार आप चाहिए पहिए को घुमाकर करीब 100 मीटर 200 मीटर जा रहे हैं, तो 100 मीटर 200 मीटर के बराबर, यही तो होगा N 2 pi r, यहाँ पे रख देंगे। और कितने समय में गए यहाँ पे है आपका समय बता दिया जाएगा, स्पीड निकल जाएगा। इस तरह कुछ भी इंटरचेंज करके कुछ भी दे सकता है, कुछ भी पूछ सकता है, आप लोग निकाल सकते हैं। अगर आप लोग को यह समझ में आई हो बातें तो हम लोग नेक्स्ट में बढ़ते हैं और कैसे सर्कल में पूछे जाते हैं क्वेश्चन, ध्यान से आप लोग देखते चलेंगे, बस बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। जैसे कि बहुत लोग को मज़ा आ भी रहा होगा ना, नहीं आ रहा है तो इंटरेस्ट लीजिए, क्योंकि मैथ ऐसा सब्जेक्ट है जिसको नहीं समझ में आता है उसको बोरिंग लगता है, क्योंकि उसको पढ़ना तो है, वो तो जानता है पढ़ना है, फालतू का बना होगा चैनल पे, लेकिन अगर समझ में आ रहा है तो देखें, बहुत अच्छी चीज़ है। यहाँ से पक्का 100% आपका क्वेश्चन फंसेगा। जिस पेपर में क्वेश्चन फंसा उस पेपर का आप नाम लिखेंगे नीचे आके, पेपर देकर आएंगे तो, और बताएंगे सर हाँ सर क्वेश्चन फंसा था। और उसके बाद जाने से पहले आप तो अच्छा तो लग रहा होगा ना, अच्छा लग रहा है तो आप लोग शेयर करेंगे कम से कम 10 लोग को, 10 लोग को एक लोग शेयर करेंगे, और अच्छा लग रहा है तो उसमें हम हमारा साथ देंगे, आप लोग थोड़ा सा कोऑपरेट करेंगे, हमारे साथ बनाए रखेंगे, सब कुछ सही होगा। ठीक है, देखिए अब अगर सर्कल एक ऐसे बना देता है, देखिए यह मान लीजिए आपका वर्ग है, यह वर्ग है आपका, यह वर्ग है, वर्ग के अंदर 4 सर्कल बना दिया ऐसे, यह सटा हुआ है बॉर्डर से, ठीक है, थोड़ा सा देखिएगा आप लोग, इस तरह सटा हुआ है, और यहाँ से ऐसे सर्कल एक बना दिया, ठीक है, ऐसे सटे हुए सर्कल बना दिया। अब आप लोग से पूछ लिया, ध्यान से देखेंगे, अब आप लोग से पूछ लिया गया कि जो हमारा यह छायांकित भाग है, यह छायांकित वाला, यह हर तरफ का छायांकित, यह छायांकित जो बचा हुआ है, जो बचा हुआ है, ठीक है, देख रहे हैं जिसको हम कलर कर रहे हैं, छायांकित भाग का एरिया बताइए, एरिया बताइए आप लोग, इस छायांकित भाग का एरिया बताएंगे आप लोग। अब वर्ग है जब यह, तो वर्ग में भुजाएं बराबर होती हैं, भुजाएं बराबर होती हैं, वर्ग में भुजाएं बराबर होती हैं। और आपसे पूछ लिया छायांकित भाग का एरिया बताइए, जबकि इसका रेडियस जो है सबका रेडियस सेम है, मतलब यह d है बराबर 2r, और यह भी d बराबर 2r, और यहाँ से भी d बराबर 2r, और यह भी d बराबर 2r, मतलब कि जो रेडियस है वो सबका सेम है, और हमारा जो आपका वर्ग है उसका भुजा a है। तो आपको किसका बताना है, जो ये छायांकित भाग है इसका एरिया बताइए। तो आप लोग क्या करेंगे, पूरे वर्ग में से माइनस कर देंगे, पूरे वर्ग में से माइनस कर देंगे इन चारों सर्कलों को, ठीक है, इन चारों सर्कलों को हम लोग माइनस कर देंगे, मतलब कि ए का स्क्वायर माइनस 4 गुणे एरिया ऑफ सर्कल, चार सर्कल इसमें से एरिया ऑफ सर्कल, ठीक है, एरिया ऑफ सर्कल माइनस कर देंगे हम लोग तो आ जाएगा हमारा छायांकित भाग का। इसका मतलब अगर हम देखें जो ए स्क्वायर है, a square into pi r square 4 pi r square हो जाएगा। देखिए a square minus 4 pi r square. अब यहाँ से हम लोग देख रहे हैं ये ए, ये पूरा ए है और यह देखिए 2r plus 2r, 2r plus 2r 4r, 4r बराबर ए। देखिए 2r plus 2r 4r बराबर ए। यहाँ से हम लोग अगर ए का वैल्यू यहाँ पर रख दें, देखिए एक तरीके से ए का वैल्यू भी रख सकते हैं और r equal to a upon 4 भी रख सकते हैं। जिस रूप में आपका क्वेश्चन होगा उस रूप में सॉल्व करेंगे। ठीक है, अगर 4r बराबर ए है, अगर एक आपको ए के r के रूप में लाना है, r की वैल्यू निकालनी है, ए का साइड दिया हुआ है, साइड ए दिया हुआ है, अगर आपको निकालना होगा रेडियस पूछ लिया जाए इसका, तो आप क्या करेंगे, ए वाले को यहाँ से रिमूव करेंगे और ए के प्लेस पे क्या रखेंगे, 4r रख देंगे। इसके लिए फार्मूला क्या बन जाएगा, 4r का स्क्वायर, मतलब ए के प्लेस पे 4r, 4r का square minus 4 pi r square. ठीक, अब यहाँ से देखिए 4r common हो जाएगा, 4r का स्क्वायर कॉमन होगा ना, देखिए 4r का स्क्वायर मतलब यहाँ पे 4 बचेगा, 4 चौके 16, r square minus 4 pi r square. अब देखिए यहाँ से 4r square common कर लेंगे हम लोग, क्या बचेगा यहाँ पे 4 बचेगा और यहाँ बचेगा माइनस पाई, तो 4 माइनस पाई इंटू 4r square. देख लेते हैं एक बार, 4 चौके 16, 4r square common हो गया, यहाँ पे 4 बचा, यहाँ पे 4r square common हो गया तो पाई बचा। एक तो आप इस तरह के फार्मूला निकाल लेंगे जब आपको ए दिया रहेगा और आर निकालने के लिए पूछेगा, ठीक है। और दूसरा, अब अगर ए ना देकर आर दिया हो तब ए के फॉर्म में जो आएगा क्वेश्चन, ए के फॉर्म में निकालने के लिए आप क्या करेंगे, आर के प्लेस पे क्या रख देंगे, ए अपान 4 रख देंगे, यानी ए का स्क्वायर माइनस 4 पाई, are के प्लेस पे क्या रख देंगे, ए अपान 4, ए अपान 4 का होल स्क्वायर, है ना। ध्यान से देखते रहेंगे आप लोग। अब देखिए ए अपान 4 का होल स्क्वायर का मतलब हो गया यहाँ पे ए स्क्वायर माइनस 4 पाई का वैल्यू 22/7 रख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, रख दीजिए। अब यहाँ पे देखिए ए अपान 4 जो है आर के प्लेस पे आया है, तो यहाँ पर रख दीजिए ए स्क्वायर बटे 4 चौके 16, 4 एक कम 4 चौके 16, 4 एक कम 4 चौके 16, अब 4 सते 7 चौके 28, यहाँ पर हो जाएगा 28 ए स्क्वायर। जब इसका एलसीएम लेंगे हमारा हम तो 28 ए स्क्वायर माइनस 22 ए स्क्वायर बटे 7 चौक 28, ठीक है। अब देखिए 28 माइनस 22 कर देंगे तो कितना हो जाएगा, 28 माइनस 22 करेंगे तो हमारा हो जाएगा 6, 6 2 8, यानी कि 6a square, 6a square बटे 28। यहाँ से काट दीजिए, 2 3 6 और 14, यानी कि हमारा फाइनली जो आ जाएगा ए के फॉर्म में 3a square बटे 14। इस तरह आप लोग एक फार्मूला यह जनरेट हुआ, एक फार्मूला यह जनरेट हुआ, दोनों फार्मूला को आप लोग अच्छे से नोट करेंगे और समझ बनाकर अच्छे से समझते हुए इसको सॉल्व करेंगे। कॉपी पे एक बार अपने से यहाँ समझाया गया है उसको देखेंगे, स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर लेना है तो। हम लोग नेक्स्ट टाइप की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है दोस्त, चलिएगा।
देखिएगा नेक्स्ट टाइप क्या है, अगर ऐसा भी तो दे सकता है। अब ये आपका एक वर्ग है, ठीक है, वर्ग आ गया, और इसमें आपका एक सर्कल ऐसे बना दिया, ध्यान से देखेंगे ऐसे, ठीक है, ऐसे सर्कल बना दिया। सर्कल बनाने के बाद आपसे पूछ लिया यह जो छायांकित भाग है ना, इसका एरिया बता दीजिए आप लोग, छायांकित भाग का एरिया बता दीजिए, कौन बताएगा, जल्दी हाथ खड़ा करिए। ये वर्ग है, मतलब कि अगर मान लेते हैं ये 7 है, यह 7 है, ये दोनों साथ साथ हैं, तो बताइए यह वाला जो आपका छायांकित भाग का एरिया है वो कितना होगा। तो ध्यान रखेंगे, क्योंकि देखेंगे ये सर्कल क्वार्टरली है ना, जो सर्कल पूरा फुल होता है, ये सर्कल फुल है तो फुल का ये चौथा भाग है, यही तो है, यही वाला हिस्सा तो है सर्कल, ये पूरा यही तो है। तो क्वार्टरली मतलब पूरे सर्कल का 1/4, पूरे सर्कल के एरिया का 1/4 हो जाएगा इस वाले का एरिया, अंदर वाले का। तो पूरे वाले में से, वर्ग में से अगर इतना माइनस कर देंगे हम लोग तो यह निकल जाएगा छायांकित भाग, है ना। बस क्या करना है, स्टार्ट कर देते हैं फिर। 7 × 7 माइनस ये पाई आर स्क्वायर होता है ना, ये पाई आर. अब देखिए यही तो इसका सेंटर पॉइंट है ओ, यहाँ से यह वाली लाइन, यहाँ से ऊपर चाहे नीचे है, वही तो रेडियस होगा। मतलब रेडियस यहाँ पे हमको मिल गया 7। देखिए ये वाला चीज़ रेडियस है इसका सर्कल का, क्योंकि ये चौथा भाग है ना, चौथा भाग का एक हिस्सा हम काट लिए हैं, पीस टाइप पे निकाल लिए हैं, तो यह 7 हो गया, यह भी 7, जो रेडियस आएगा वो कितना आएगा, 7 आ जाएगा। यानी कि पाई आर स्क्वायर बटे 4 को माइनस करना है हमको इतने में से। अब देखेंगे 7 सत्ते 49 माइनस 22/7, पाई की वैल्यू, are की वैल्यू कितनी है 7, मतलब कि 7 गुणे 7, एक बट्टी नीचे 4 है तो 4 रख देंगे, ठीक है। अब देखेंगे 7 से 7 गया, 2 1 कम 2 दूनी 4 आ गया, ठीक है, सॉरी 2 दूनी 4, 2 दूनी 4 और यहाँ पे 11 आ जाएगा ना। देख रहे हैं ना आप लोग, यहाँ पे 2 दूनी 4 बार में गया, यहाँ पे कितना आ गया 11 आ गया। अब ध्यान से देखेंगे 11 सते 77, 49 माइनस 77 बटे 2, 2 9 18 को 8, 2 चौको 8 1 9 माइनस 77 बटे 2। अब इसको 8 माइनस 7 करेंगे तो कितना आ जाएगा, 1 आ जाएगा, 9 माइनस 7 करेंगे तो 2 आ जाएगा, 21 बटे 2, 21 बटे 2 का मतलब 10.5 क्या सेंटीमीटर कर दिया है तो सेंटीमीटर स्क्वायर, मीटर दिया है तो मीटर स्क्वायर कर देंगे। अब अगर इस चीज़ को आप लोग समझ गए हैं तो आप लोग एक क्वेश्चन लगाइएगा इसी पे, ऐसे अगर क्वेश्चन ये दे दे, यहाँ से ऐसे सर्कल उठाए और ऐसे दे दे, ठीक। ये देखिए बीच का भाग ही तो है, ये वाला देख रहे हैं, देखिए इसी को हम लोग ऐसे एक जोड़ दिए, एक इधर से जोड़ दिए, इसी वाले पार्ट को दो पार्ट बनाकर एक इधर से सटा दिए, एक इधर से, बड़ा वाला पार्ट बन गया। मतलब कि ये वाला जो 7 था ये वाला भी 7 ही था और यह तो 7 है ही, ठीक है। मतलब कि फिर से रेडियस कितना आ गया इस सर्कल का, देखिए इधर जाएं चाहे इधर जाएं तो 7 ही आएगा, रेडियस बराबर 7। रेडियस 7 है लेकिन जो हमारा यह वाला, सॉरी हाँ रेडियस 7 है, रेडियस 7 है लेकिन जो यह वाला हिस्सा है वो कितना है, देखिए डबल है ना, ये डबल है ना जी, ये डबल है तो इसका मतलब देखिए 7 का यह जब डबल हुआ है, 7 दूनी 14, तो 21/2 का डबल हो जाएगा ना, 21/2 का क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। आप लोग ध्यान से देखेंगे ये 21/2 का डबल होगा, 21/2 या देखिए डबल है, या फिर इसको भी मत लिखिए आप, इसको भी नहीं लिखेंगे। अब ध्यान से देखेंगे जब इस पार्ट का डबल है यह चीज़ इधर वाला, क्योंकि हमको इसी जो छायांकित भाग है इसी का एरिया निकालना है। पहले एक का निकालना था तो आया था 10.5 यानी 21/2, लेकिन अब दो उसी को 2 सटा दिया गया तो जस्ट इसका ही तो डबल आएगा यह चीज़। अगर एक टॉफ़ी मिलती है 2 रुपये में तो 2 टॉफ़ी डबल ही तो होगा। एक टॉफ़ी का 2 रुपये प्राइस है तो 2 टॉफ़ी का 4 रुपये होगा, बस वही चीज़ यहाँ पे है। ये एक है तो इसके लिए 21/2 था, अब यह चीज़ 2 हो गया तो 21/2 गुणे 2 यानी 21/2 गुणे 2 कैंसिल बराबर 21। सेंटीमीटर स्क्वायर है तो सेंटीमीटर, अगर सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर स्क्वायर, अगर मीटर में है तो मीटर स्क्वायर। इस तरह इसका हम लोग निकाल लेंगे। अब ध्यान से देखेंगे हम लोग एक और, अगर यहीं पे 7 7 न देकर रेडियस 21 हो जाता है, जैसा कि हम लोग स्टार्टिंग में पढ़े थे, जब भी रेडियस देता है, स्टार्टिंग वाले वीडियो में पढ़े थे, जो लोग नहीं देखे देखेंगे, जब रेडियस होता है 7, जब रेडियस 7 होता है तो पाई आर स्क्वायर की वैल्यू जो आती है हमारा कितना आ जाता है, 22/7 गुणे 7 गुणे 7, 7 से 7 गया, 7 दूनी 14, मतलब कि 154 आ जाता है। ठीक है, अगर रेडियस हमारा 14 हो जाता है, अब रेडियस इससे 2 गुना है तो एरिया निकालने के लिए पूछा जाए रेडियस बराबर आर बराबर 14 पर एरिया कितना होगा सर्कल का, तो तुरंत आप लोग बता देते हैं 154 था 7 पर, अब 7 से ये डबल है तो एरिया निकालने के लिए 4 गुना से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर यहीं पे 21 हो जाता है, रेडियस 21 हो जाता है, बोलता है कि फिर अब निकालिए इसके रेडियस के लिए, इस रेडियस के लिए आप एरिया निकालिए, तो आप क्या करेंगे, ए इक्वल टू 7 के लिए क्या था 154 था, अब 7 से 21 कितना बड़ा है, 7 3 21, 3 गुना ज़्यादा है, तो यहाँ पे 3 का स्क्वायर कर देंगे, 3 के स्क्वायर से यानी कि 9 से मल्टीप्लाई कर देंगे। इस तरह हम लोग स्टार्टिंग में पढ़े थे, आप लोग को याद होगा। जो लोग नहीं पढ़े हैं वो लोग पिछला वीडियो जाके देखें, ज़्यादा क्लास अभी आगे नहीं गया है, नहीं तो आगे चला जाएगा तो आप लोग को भी दिक्कत होगी। ज़्यादा बड़े क्लास भी नहीं है, छोटे छोटे क्लास पढ़ाए जा रहे हैं, आप लोग देखिए उसे। चलिए अब इस तरह भी तो पूछ सकता है, एक सर्कल ऐसे बना दे और एक चार सर्कल बना दे ऐसे, ठीक है। देखिए आप लोग अभी हम इसको सही करते हैं, चार सर्कल ऐसे बना दे, ठीक है, ऐसे सर्कल बना दे। अब आपसे पूछ लिया जाए, अब इस सर्कल में अगर हम लोग यहाँ से इसका सेंटर पॉइंट है, ये सेंटर पॉइंट है, जो चारों सर्कल हैं सबका रेडियस सेम है, इतना ध्यान रखेंगे। इसके रेडियस से मिलाने वाली लाइन एक हमारा क्या बनेगा, एक स्क्वायर ही तो बनेगा, स्क्वायर बनेगा। तो अगर यह 7 है, रेडियस सबका 7 है, तो एक स्क्वायर का फॉर्म होगा 14 का, मतलब कि भुजा जो स्क्वायर की आएगी वह 14 14 का बनेगा। देखिए 7 7 14, 7 7 14, 7 7 14, 7 7 14। तो इस तरह हमारा एक स्क्वायर का फॉर्म बन गया। अब आपसे पूछ लिया कि आप एरिया बताएंगे छायांकित भाग का, इस वाले का एरिया, तो कैसे बताएंगे, ध्यान देंगे। देखिए क्वार्टर, इसमें क्वार्टर जो सर्कल बन रहा है, चौथा हिस्सा सर्कल का कितना बन रहा है, देखिए एक यहाँ से बन रहा है चौथा हिस्सा, एक यहाँ से, एक यहाँ से, एक यहाँ से। अगर इन चारों को हम लोग जोड़ दें तो एक सर्कल बन जाएगा। <coughs> सॉरी, अगर इन चारों को ऐड कर दें तो एक सर्कल बनेगा। अब इसी एक सर्कल को हम लोग इसी चारों को जोड़ के एक सर्कल बना लेंगे। एक सर्कल का एरिया कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर. अब पूरे वर्ग में से जो वर्ग हम लोग बनाए हैं उस वर्ग में से अगर पाई आर स्क्वायर माइनस हो जाए एक सर्कल पूरा, तो ये वाला एरिया निकल जाएगा, क्योंकि इधर वाले भाग से हमको क्या मतलब, हमको तो मतलब सिर्फ इससे जो छोटा वाला है, ठीक है, बस उसी को माइनस कर देंगे, यानी कि 7 गुणे 7 वर्ग का square minus pi r square, एक पूरा सर्कल बन गया। 7 सते 49 माइनस 22/7, are का वैल्यू 7 गुणे 7, 7 से 7 गया, 22 और 7 दूनी 14, माइनस कर लेंगे। सॉरी दोस्त, यहाँ पे देखिए 7 से 49 नहीं होगा, क्योंकि यह 7 प्लस 7 14 है ना, तो 14 गुणे 14 होगा ना, 14 गुणे 14 यानी कि 14 का स्क्वायर। पूरे स्क्वायर का वीडियो प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है, क्यों का वीडियो पड़ा हुआ है, क्यों कैसे निकालते हैं, स्क्वायर कैसे निकालते हैं, सब वीडियो पड़ा हुआ है। प्लेलिस्ट में जाइए, मैथ ट्रिक नाम से एक प्लेलिस्ट में बना होगा फाइल, उसको आप लोग खोल के वहाँ पे देख सकते हैं। लगभग 25 से 30 वीडियो पड़े हुए हैं पूरे ट्रिक्स के, हर एक टॉपिक का, इस टॉपिक का भी वहाँ पे ट्रिक है, आप लोग देखिए। यहाँ पे तो स्टार्टिंग से पढ़ा ही रहे हैं, वहाँ पे देख कर आएंगे तो बहुत अच्छे समझ आएगा। चलिए हम लोग खैर आगे स्टार्ट करते हैं। 14 का स्क्वायर जिनको याद है उनको सही है, जिनको नहीं याद है वो लोग याद कर लेंगे, कम से कम नहीं तो 60 तक का स्क्वायर। 14 का स्क्वायर 196, 22 सत्ते, हमें पता है 7 दूनी 14 यानी 154 आ जाएगा। 6 माइनस 4 2, 9 माइनस 5, 9 में से 5 जाएगा तो 4, 9 में से 5 जाएगा तो 4 होगा, यहाँ पे 1 1 0, यानी कि 42 सेंटीमीटर स्क्वायर या फिर मीटर स्क्वायर, जो भी इसका अगर सेंटीमीटर दिया है, साइड सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। यह तो रहा खैर सारी चीज़ें आप लोग को याद होगा। अब कुछ चीज़ें हम लोग एक दो और देख लेते हैं सर्कल पे ही। देखिए चलिए देखिए, जैसे कि अगर यह ट्रायंगल है, ध्यान से देखेंगे, ट्रायंगल हम पढ़ाएंगे, ठीक है, यह ट्रायंगल है और यहाँ पे एक सर्कल बना हुआ है, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इसको ध्यान देंगे। इक्विलेटरल ट्रायंगल की बात किया जा रहा है। इक्विलेटरल मतलब जिसकी तीनों भुजाएं बराबर होती हैं। इस तरह ट्रायंगल है, इसके बाह्य वृत्त और अंतर्वृत्त दो वृत्तें बने हैं। अब पूछ लिया जाए ये आर है स्मॉल are और बड़ा वाला जो वृत्त है उसका रेडियस कैपिटल आर है, तो आप जो ट्रायंगल है उसका एरिया बताइए ABC। यहाँ पे कुछ भी दे सकता है, 7 और 14 भी दे सकता है, छोटे वाले का 7, बड़े वाले का एरिया रेडियस 14। तो आप तुरंत बता देंगे त्रिभुज ABC का एरिया क्या हो जाएगा। ध्यान से देखेंगे, त्रिभुज ABC का एरिया क्या हो जाएगा दोस्त, स्मॉल are का square plus 2 small r into capital R, बस यही हो जाएगा त्रिभुज ABC का एरिया। कितना ज़्यादा सिंपल है, अब बताइए। अब एक दो ऐसे और देख लेते हैं, फिर इसके बाद एक दो क्वेश्चन करते हैं, फिर इस सेशन को समाप्त करते हैं। जैसे कि यह एक सर्कल है, ठीक है, सर्कल है, सर्कल में एक प्रतिच्छेदित लाइन, इसको छेदते हुए यहाँ चला जाए, और एक सटा हुआ लाइन, मतलब इससे स्पर्श करता हुआ किस बिंदु पर मिल रहा है, पी बिंदु पे मिल रहा है। जो प्रतिच्छेद कर रहा है दोस्त, उसको मान लेते हैं हम लोग बी ए और इसको मान लेते हैं हम लोग टी, और ये पी है। अब आप लोग बताएंगे, जैसे कि आप लोग को अगर देखिए इसके लिए डायरेक्ट फार्मूला हो जाता है पी टी का स्क्वायर, पी टी का square P A into P B, P A into P B, P T का square equal to P A into P B. ये सब कहाँ से आता है, हम लोग पढ़ेंगे क्वेश्चन में, पूरा अच्छे से पढ़ेंगे, आप लोग बस इसको डायरेक्ट नोट करते चलिए। अगर पी बी दिया हो और पी टी दिया हो, बोल दे पी ए बताइए, बता देंगे। अगर पी ए पी बी दिया हो तो बोल दे पी टी बताइए, तभी बता देंगे, बता देंगे ना, ठीक है। इसी तरह दोनों तरफ अगर स्पर्श रेखाएं हो जाती हैं, दोनों तरफ अगर स्पर्श रेखाएं हो जाती हैं ऐसे, यहाँ पे पी पे मिल रहे हैं, ठीक है, पी पे मिल रहा है, ध्यान से देखेंगे दोनों तरफ स्पर्श रेखाएं, तो दूसरा वाला हो जाएगा। इसको देखिए, दोनों तरफ अगर कट करती हुई रेखाएं हो जाती हैं, मतलब प्रतिच्छेदित रेखाएं ऐसे। अभी तो एक तरफ वाला हम लोग देखे थे, अगर दोनों तरफ प्रतिच्छेदित रेखाएं हो जाती हैं, इंटरसेक्शन लाइन हो जाती है दोनों तरफ, तो यहाँ पे अगर हम मान लेते हैं यह हमारा ए है, यह बी है, पी पॉइंट पे मिल रहा है, इसको ध्यान देंगे हम लोग, यहाँ पे सी और डी है, तो बस P A into P B equal to P C into P D. P A into P B formula क्या हो जाएगा, P A into P B equal to P C into P D. इसको आप लोग नोट करेंगे, तुरंत नोट करिए कॉपी पे फटाफट, ठीक है दोस्त। तो ये सब रहे थोड़ा सा जनरल चीज़ें हम लोग जान लिए। हम लोग क्वेश्चन अब देखते हैं ना, क्वेश्चन में हम लोग पढ़ते हैं पहला क्वेश्चन, ध्यान से सुनेंगे। एक बहुभुज के, हम तो अपने मन से लिए हैं क्वेश्चन, यह भी क्वेश्चन रुकिए तो कुछ क्वेश्चन यहाँ पे नोट किए हैं, अभी इसको बोलते हैं, एक क्वेश्चन अपने मन से बोल देते हैं, आप लोग सुनिएगा उसको। एक बहुभुज के अंतः कोणों का योग अगर 1440 डिग्री है, ध्यान से आप लोग नोट कर लेंगे इसको। अगर एक बहुभुज के अंतः कोणों का योग 1440 डिग्री है एक बहुभुज के अंतःकोणों का योग 1440 डिग्री है, तो इस बहुभुज की भुजाएं कितनी होंगी यह बताना है हमको। और अगर आप लोग ज़्यादा निकालना चाहते हैं तो इंटरनल एंगल एक्सटर्नल एंगल भी बता दीजिए कितना कितना होगा। लेकिन अगर एक बहुभुज का पूरा टोटल अंतःकोण, टोटल इंटरनल एंगल 1440 दिया हो और आपसे बहुभुज की कितनी भुजाएं होंगी यह पूछ लिया गया, तो आप लोग बताइए। यह टोटल इंटरनल एंगल है, total internal angle, sorry internal angle इतना दिया है। तो अगर ऑप्शन में दे दिया जाए आपको a equal to 9, ध्यान से देखेंगे a equal to 9, 10, 8, 12, यानी कि b का दे दिया जाए 10, b option, c option दे दिया जाए 8 और d option दे दिया जाए 12। चलिए पता ये क्वेश्चन पूछा गया है दोस्त, 100% आप लोग मानिएगा, जो यहाँ पे क्वेश्चन पढ़ाया जाएगा आपको वो आने वाले क्वेश्चन है, ठीक है। अब आप लोग को पता है कि एक फार्मूला हम लोग बताए थे स्टार्टिंग में, हम लोग पढ़े थे 2n - 4 into 90 equal to 1440, यही तो इंटरनल एंगल है पूरा। और n बराबर साइड, कितने साइड हैं, तो आप लोग यहाँ से डायरेक्ट निकाल सकते हैं, 0 0 से गया, 9 से, देखिए पूरे जितने भी नंबर सिस्टम में नंबर हैं, कटने का रोल 1 से लेकर 22 23 तक वीडियो में पड़ा हुआ है, सॉरी चैनल पे पड़ा हुआ है, आप लोग जाएंगे प्लेलिस्ट में वहाँ से देख सकते हैं। 4 4 8 1 9, ये पता चल गया हमको 9 से कटेगा, ठीक है। आप लोग को अगर सीखना है कटने वाला रूल तो आप लोग जाएंगे प्लेलिस्ट में, मैथ ट्रिक नाम का एक फाइल बना हुआ है, ठीक है, प्लेलिस्ट में आप उसको खोलेंगे, पूरा स्टार्टिंग से अंत तक पढ़ेंगे। देखिए 9 से काटेंगे तो 9 1 कम बचा कितना, 5, 9 6 54, यहाँ 16 आ गया, यहाँ बचा 2n - 4 equal to 16, यहाँ से 2n equal to कितना हो जाएगा, 4 इधर जाएगा। नहीं समझ में आ रहा है, फिर से देखेंगे अभी हम लोग। देखिए यहाँ पे 1440 दिया था इंटरनल एंगल, भुजा पूछा है, यहाँ पे ऑप्शन दे दिया है। यह पूरा क्वेश्चन जो है आपका आया हुआ है, एग्जाम में आया हुआ है, आप लोग इसको थोड़ा हल्के में नहीं लेंगे, ठीक है, क्योंकि इंटरनल और एक्सटर्नल बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। यहाँ पे हल्के में नहीं लेना है, यहाँ पे लगा लेंगे लेकिन वहाँ पे जाके आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, तो थोड़ा कॉपी पे नोट करते हुए चलेंगे आप लोग, मेरी बात को मानेंगे, ठीक है। अब 2n - 4 into 90 equal to 1440, तो यहाँ पे आ गया 2n - 4 equal to 16, यानी कि 2n की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 20 हो जाएगी, 4 इधर आके ऐड हो जाएगा, और यहाँ पे n equal to कितना हो जाएगा, 20/2, यानी कि 10 हो गया। जब n का वैल्यू 10 हो गया, आपसे पूछ ले कि एक्सटर्नल एंगल बताइए, तो हम लोग पढ़े थे टोटल एक्सटर्नल एंगल होता है 360 डिग्री बटे भुजा, तो काट देंगे तो एक एक्सटर्नल एंगल बराबर कितना आ गया, 36 डिग्री। जब एक external angle equal to 36 degree है तो हम पढ़े थे एक लाइन पर बनने वाली जो रेखाएं होती हैं वो 180 डिग्री होती हैं। इसी जगह अगर एक भुजा बना है, इधर वाला जो बाय एक्सटर्नल एंगल है आपका 36 डिग्री आ गया, तो इंटरनल एंगल कितने का हो जाएगा, 180 माइनस 36 यानी कि 144 डिग्री। इस तरह आप लोग बता दिए तीन क्वेश्चन, एक क्वेश्चन पे हम लोग कर लिए, पहले तो भुजा निकाल लिए, इंटरनल एंगल निकाल लिए और एक्सटर्नल एंगल निकाल लिए, और टोटल इंटरनल एंगल दिया था, ठीक है। इस बिहेव पर हम लोग देखें कितना क्वेश्चन कर लिए, तो इसी तरह क्वेश्चन हम लोग करते हैं एक दो और, आप लोग देखिएगा।
अब एक क्वेश्चन बोला गया है, एक नियमित बहुभुज का बाह्य कोण, हम इस क्वेश्चन को लिख देते हैं बोर्ड पे, ठीक है। क्वेश्चन, एक नियमित, नियमित मतलब कि जो कि क्रम से आए, भुजाएं सबकी सेम होती हैं, ठीक है। बहुभुज की बात किया गया है, जो रेगुलर साइड होते हैं, रेगुलर साइड मतलब नियमित, ठीक है। नियमित बहुभुज का बाह्य कोण कितना है दोस्त, 72 डिग्री है। नियमित बहुभुज का बाह्य कोण 72 डिग्री है, तो इसके सभी आंतरिक कोणों का योग बताइए। तो इसके सभी आंतरिक कोणों का योग बताइए। चलिए तो फटाफट लगाइए। अब देखिए बहुभुज का बाह्य कोण जब 72 डिग्री दिया है, आप लोग को पता होगा, पहले ऑप्शन भी लिख लीजिए आप लोग। ऑप्शन क्या क्या दिया है, 360 डिग्री, बी ऑप्शन दिया है 720 डिग्री, सी ऑप्शन दिया है 540 डिग्री और डी ऑप्शन दिया है 648 डिग्री, 648 डिग्री। अब आप लोग थोड़ा सा दिमाग भी चलाएंगे तब भी इसका क्वेश्चन का आंसर निकाल लेंगे। देखेंगे कैसे। 360 अगर होगा आंतरिक को, 360 अगर आंतरिक कोणों का योग पूछा है ना, 360 अगर आंतरिक कोण होगा तो मतलब कि जो भुजाओं की संख्या होगी 4 होगी। जब भुजाओं की संख्या 4 होगी तो इंटरनल एंगल 90 का होगा। इंटरनल एंगल जब 90 का होगा तो एक्सटर्नल भी 90 का होगा। यहाँ पे तो 72 दिया है, मतलब यह तो होगा नहीं हमारा, कट मामला फिट। और 648 तो बाइकाट कर दीजिए, क्योंकि ना ये पंचभुज का होता है, ना ये खटभुज का होता है, ना ये अष्टभुज। जब पंचभुज खटभुज का नहीं होता, अष्टभुज का बाद ही छोड़िए। पंचभुज के लिए 540 डिग्री होता है, खटभुज के लिए 720 डिग्री होता है। जब पंचभुज के लिए 540 डिग्री होता है तो पहले ऑप्शन से करने के लिए हम बता रहे हैं कैसे ऑप्शन से करेंगे। जब पंचभुज के लिए 540 डिग्री होता है टोटल इंटरनल एंगल, यहाँ पे बाय कोण दिया है, ध्यान से पढ़ेंगे हम लोग। हमसे पूछा जा रहा है आंतरिक कोणों का योग पूछा जा रहा है। हमारा आंसर यह भी हो सकता है, यह भी, बस दो ही में से हो सकता है आंसर। अगर आंसर यह हुआ तो हमें पता है यह छह भुजाओं में जो रेगुलर छह भुजाएं होती हैं उसके इंटरनल एंगल का योग है, तो 720 है। हमें पता है जो बाहर का कोण होगा 360/6 होगा, क्योंकि 6 भुजा से भाग करेंगे तो एक आएगा ना। अब देखिए 60 डिग्री क्या ये दिया है, 60 डिग्री, ये तो 72 दिया है ना। जब 72 दिया है तो ये तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि हमें पता है टोटल चाहे जो भी polygon हो उसके एक्सटर्नल एंगल का योग 360 होता है। और हम लोग यहाँ से यह पता कर लिए कि प्रैक्टिस से आप लोग को पता हो जाएगा, सब कुछ प्रैक्टिस से होता है, क्योंकि आप अगर खटभुज पंचभुज पढ़े हैं जो हम लोग स्टार्टिंग में पढ़ाया गया है यहाँ पे, तो आप लोग तुरंत बता देंगे कि ये खटभुज के इंटरनल एंगल का योग है या पंचभुज के इंटरनल एंगल का योग है। जब ये खटभुज का है तो हमें पता है एक्सटर्नल एंगल 360 का होता है टोटल, तो 360 बटे 6 दे देंगे तो 60 आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे तो 72 दिया है बाह्य कोण, मतलब यह तो होगा नहीं आंसर हमारा। अब 540 पे आते हैं। 540 का मतलब पंचभुज, टोटल एक्सटर्नल एंगल 360 बटे 5 भुजाओं, 5 भुजा से डिवाइड कर देंगे तो एक साइड का हमको हमारा एक्सटर्नल एंगल पता हो जाएगा। इसको जब काटेंगे तो 5 7 35, 5 दूनी 10, देखिए आ गया 72 डिग्री। जब 72 डिग्री आ गया तो हमारा आंसर ये सही हो जाएगा। इस तरह लगाते हैं क्वेश्चन को, मज़ा आ जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वैसे आप लोग इसको फार्मूला पे भी रख के लगा सकते हैं ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक लास्ट क्वेश्चन। यदि एक समबहुभुज के प्रत्येक अंतःकोण का माप, यदि एक समबहुभुज के प्रत्येक अंतःकोण का माप, प्रत्येक अंतःकोण का माप इसके बाह्य कोण का 3 गुना है, बाह्य कोण का 3 गुना है, 3 गुना है, तो इस बहुभुज की संख्या कितनी होगी? तो भुजाओं की संख्या बताइए, बहुभुज की जो है वो भुजा की संख्या कितनी हो जाएगी, यह बताना है हमको। हमको पता है अंतःकोण बटे बाह्य कोण, मतलब कि इंटरनल एंगल बटे एक्सटर्नल एंगल बराबर अंतःकोण इसके बाह्य कोण का 3 गुना है, मतलब कि 3/1 3/1 हो जाएगा। और हमें यह भी पता है, एक अगर हम मान लेते हैं पंचभुज है, यह पंचभुज है, पंचभुज में यह इंटरनल होगा और यहाँ से ऐसे लाइन खींच देंगे तो एक्सटर्नल हो जाएगा, यह एक्सटर्नल हुआ या इंटरनल। अब देखिए एक ये लाइन बन रहा है 180 डिग्री का, मतलब कि अगर यह इंटरनल है और यह एक्सटर्नल है तो internal plus external equal to 180 degree, internal plus external, internal plus external equal to 180 degree होता है। अब इंटरनल और एक्सटर्नल का हमको रेशियो दे दिया है 3 + 1, मतलब कि 3 + 1 इक्वल टू 180, तो 4 इक्वल टू भी 180। अब 4 से इसको काट देंगे तो 1 बराबर 45 डिग्री आ जाएगा। 4 चौके 16 बचा 4 पचे 20। जब 1 इक्वल टू 45 डिग्री है तो 45 थी यहाँ, देखिए 45 दूनी 90, 135 डिग्री आ गया।
135 डिग्री आ गया इंटरनल एंगल, और एक्सटर्नल आ गया 45। अब आप ही बताइए, जब 5 भुजा है तो 5 भुजा में जब एक भुजा जो एक्सटर्नल एंगल है उसका 135 है और बाहर वाला जब 45 है, तो हम लोग अगर एक एंगल निकालना हो, भुजा निकालना हो, तो भुजा निकालने के लिए क्या करते हैं, जो इंटरनल एंगल है 360 बटे 45 कर देते हैं, इंटरनल वाले से डिवाइड कर देते हैं, तो आ जाता है भुजा हमारा कितना आ जाएगा, 8 भुजा। इस वजह से यह 8 भुजाओं वाला बहुभुज होगा। तो दोस्त आप लोग को समझ में आया होगा, सारी चीज़ें समझ में आया है तो शेयर करेंगे वीडियो को, और लाइक नहीं किए तो लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को जोड़िए, क्योंकि सुबह आप लोग को पूरी अच्छे से तैयारी किया जा रहा है यार, अच्छे से, मतलब कि बेसिक से लेकर सुबह करंट अफेयर की वीडियो चलाई जाती है अनुज सर द्वारा, और हम तो पॉलिटिक्स, ज्योग्राफी, मैथ, करंट का हर एक टॉपिक पढ़ा हुआ है। आप लोग आइए देखिए, पॉलिटी स्टार्ट है, ज्योग्राफी भी खत्म, लगभग 10 से 12 चैप्टर खत्म हो गए हैं। आप लोग नहीं देख रहे हैं तो देखिए उसे, तभी फ़ायदा होगा, क्योंकि एग्जाम लग चुका है। जैसे आप लोग सोच रहे थे अभी तक एग्जाम नहीं हो रहा है तो आप लोग बिल्कुल ही मुरझाए हुए थे, तो अब जग जाना है बिल्कुल, क्योंकि एग्जाम जब लगे हैं तो हम लोग क्लियर भी करेंगे। अभी तक तो नहीं हो रहा था लेकिन अब होने लगा, तो हम लोग को करना पड़ेगा कुछ ना कुछ, ठीक है। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए वीडियो को और अपना फ़ायदा देखिए, ठीक है। बस फ़ायदे के लिए ही आइए और ठीक है, हमारा बस साथ बनाए रखिए, सारा चैप्टर पूरा अच्छे से कंप्लीट होगा आप लोग को, ठीक है। तो thank you दोस्त।